तो माय डियर स्टूडेंट, ये है BA third semester geography यानी कि भूगोल का पूरा का पूरा मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर। ये आप सभी जितने भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, जो भी Geography वाले हैं, यानी कि जिनका सेमेस्टर थर्ड है और सब्जेक्ट Geography, उनको कंप्लीट वीडियो जरूर देखनी चाहिए। ये मॉडल पेपर आपकी परीक्षा में ऐसे ही कुछ देखने को मिलेगा। और जो जो मैं प्रश्न आज की इस वीडियो से मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आपको, अगर आप इनको तैयार कर लेंगे तो मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी आपके एग्जाम में, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। प्रूफ के तौर पे देख, देख लीजिए, सेमेस्टर आपका थर्ड है और वर्ष देख लीजिए इसी वर्ष का है, रिसेंटली अभी पेपर हुए थे, ठीक है। और सब्जेक्ट Geography है, प्रश्न पत्र का नाम है एनवायरनमेंट, ठीक है, environment disaster management and climate change, ठीक है। तो ये है क्वेश्चन पेपर यानी कि प्रश्न पत्र का नाम। टाइम आपको टू आवर्स का मिलेगा, यानी कि दो घंटे का मिलेगा, पूर्णांक पचहत्तर का होगा, ठीक है। और सबसे पहले खंड आएगा जहाँ पर आपको अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, और अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन का आंसर करने से पहले यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस दिए होते हैं, इनको पढ़ लेना है, ठीक है। फिर क्वेश्चन को बढ़ना है। तो पहला प्रश्न है आज की इस वीडियो का कि पारिस्थितिकी तंत्र के अजैविक और जैविक घटकों की व्याख्या कीजिए। और ये क्वेश्चन आपकी जानकारी के लिए बता दें, हमेशा रिपीट होने वाला क्वेश्चन है, 2020, 21, 22, 23 लगातार पूछा जा रहा है क्वेश्चन, ठीक है। तो इसको नोट कर लीजिए, हंड्रेड परसेंट कटघरी वाला क्वेश्चन है। देखिए इन्वायरमेंट जो आपका होता है, ठीक है, पर्यावरण जिसको बोलते हैं, ठीक है, तो पर्यावरण में बहुत सारी चीज़ें जो है वो गतिविधियाँ होती रहती हैं, ठीक है। तो पारिस्थितिकी तंत्र जो है इसके जैविक जो घटक है और अजैविक घटक है, इसके बारे में आपको लिखना है, वो भी कम से कम पचास शब्दों में, ठीक है, क्योंकि आपको इसके लिए तीन ही नंबर दिए जाएँगे और एक हमेशा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। और इन सभी प्रश्नों का उत्तर कहाँ पर मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसकी जानकारी हम आपको दे देंगे। लेकिन सबसे पहले आपको मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन की जानकारी होनी, होनी चाहिए कि कौन-कौन से हम तैयार करें प्रश्न, वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिए, नोटबुक लेके बैठिए। अगला प्रश्न है कि वृक्ष विनाश के दुष्परिणाम गिनाइए। भाई जब वृक्ष विनाश होता है, आप लोग देखते हैं कि वनों की अंधाधुंध कटाई हो रही है, पेड़ों की कटाई हो रही है, ठीक है, लोग पेड़ लगाना नहीं चाह रहे हैं। इससे देखिए जब गर्मी का टाइम आता है तो देखिए कितनी गर्मी होती है, ऑक्सीजन की भी कमी हो जाती है, ठीक है। देखिए लोग हॉस्पिटल में एडमिट होने लगते हैं। नेचुरल जो ऑक्सीजन है उससे, पर्याप्त मात्रा में नहीं मिल पाता, तो वो लोग हॉस्पिटल जाके जो ऑक्सीजन, बनावटी ऑक्सीजन है, ठीक है, जो हॉस्पिटल के माध्यम से मिलता है, उसको लोग लेते हैं। तो वृक्षों के विनाश की वजह से, अंधाधुंध कटाई की वजह से बहुत सारे दुष्परिणाम हैं। ये आपके पूरे इन्वायरमेंट यानी कि जो आपका पर्यावरण है पूरी तरह से प्रदूषित हो जाता है, ठीक है। और अंधा इसकी वजह से आपको सांस लेने में तकलीफ आ सकती है, सांस लेने में तकलीफ आएगी तो बहुत सारी बीमारियां हो जाएंगी, ठीक है। अगर आपको बराबर मात्रा में ऑक्सीजन नहीं मिलेगा तो समस्या सिंपल सी बात आपकी बॉडी में हो जाएगी। और इसकी वजह से देखिए हमें समय सब पर ये छाँव भी देते हैं, फल भी देते हैं, ठीक है। तो कुल मिला के वृक्ष से हमें लाभ ही लाभ हैं, हानि किसी प्रकार का नहीं, लेकिन फिर भी लोग इसको अंधाधुंध कटाई कर रहे हैं, जिसकी वजह से बहुत सारे दुष्परिणाम आ रहे हैं। और आप लोग देखिए गर्मी के सीज़न में कितनी समस्याएँ। इसी तरह आपको बना के लिख देना है, जो कि एक रामबाण क्वेश्चन है, जनरली एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है, वैसे भी नहीं भी आएगा तो आपको जानना चाहिए, वैसे आएगा, ठीक है, नहीं आएगा तब भी कोई बात नहीं, तो आपको ज़रूर तैयार करना हंड्रेड परसेंट वाला क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वायु प्रदूषण से आप क्या समझते हैं? वायु प्रदूषण एक भी बहुत ही रामबाण क्वेश्चन है, बहुत ही हाई लेवल का जनरली कॉमन क्वेश्चन हमेशा रिपीट होता है, तो इसको भी हम हंड्रेड परसेंट कैटेगरी में रखेंगे। वायु प्रदूषण आप लोगों को मालूम है कि जब कहीं पर गंदगी रहती है या फिर बड़े बड़े कंपनियों से, बड़े बड़े भट्ठों से, और जो गाड़ियाँ चलती हैं फोर व्हीलर, ठीक है, टू व्हीलर, उनमें से जो धुआँ निकलता है वो हमारे वायु को प्रदूषित करता है, ठीक है, और इस वजह से हमारा जो वातावरण है वो पूरी तरह प्रदूषित रहता है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है कि अगर धुआँ जो निकलेगा कंपनी, फैक्ट्री, बाइक से, फोर व्हीलर से, भट्ठों से जहाँ पे ईंट मिलती है, तो सिंपल सी बात है कि वो हवा प्रदूषित होगी, और हवा प्रदूषित होगी तो सिंपल सी बात है वो मनुष्य पर ही इम्पैक्ट डालेगी ज़्यादातर, ठीक है। और इससे बहुत सारे हानि भी हैं। और इसी तरह आपको बना के लिखना है, जो कि एक रामबाण क्वेश्चन है। फिलहाल इन सभी का उत्तर डिटेल में कहाँ पर मिलेगा उसकी जानकारी हम आपको भी दे देंगे। उसके बाद क्वेश्चन है कि मृदा अपरदन। मृदा अपरदन भी एक रामबाण क्वेश्चन है, हमेशा पूछा जाता है, जो कि मिट्टी से संबंधित है, मृदा, ठीक है। तो मृदा अपरदन वो प्रक्रिया है जब मान लीजिए मिट्टी है और कोई जहाँ पर मिट्टी हो और वो मिट्टी किसी वजह से, बरसात की वजह से पानी ज़्यादा हो जाता है या फिर एक ढलान टाइप का हो जाता है, अधिक पानी हो जाता है, तो क्या होता है ना कि जो मृदा होती है, मृदा की ऊपरी जो परत होती है वो एक स्थान से दूसरे स्थान स्थानांतरित होने चाहिए। जैसे कि आपने देखा हो कि जब बारिश होती है ना तो मिट्टी क्या है, बहने लगती है, ठीक है, ठीक है। या फिर आप लोग खेतों में पानी लगाते हैं तो कभी-कभी मिट्टी देखते होंगे जब ज़्यादा धार हो जाता है तो पानी एक जब बहता है तो वहाँ पर धार बन जाती, मतलब मिट्टी जो एक स्थान से दूसरे स्थान खिसकने लगती है, ठीक है, वो गड्ढे टाइप का बन जाता है हल्का हल्का, ठीक है, नाड़ी टाइप का। तो उसी प्रोसेस को हम मृदा अपरदन कहेंगे। बाकी डिटेल में मैं आपको बता दूंगा कि कहाँ पर इसका आंसर मिलेगा। इस तरह बेसिक जानकारी मैंने आपको दे दी, ठीक है। इस वीडियो का बताने का, बनाने का मकसद ये है कि आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताना और बेसिक बेसिक जानकारी दे देना, बस इनका आंसर कहाँ पर मिलेगा उसकी जानकारी दे देंगे। अगला क्वेश्चन इग्नोर कर दीजिएगा, ठोस अपशिष्ट प्रबंधन क्या है, बहुत कम आता है। अगला क्वेश्चन है कि भूकंप का वर्णन कीजिए। भूकंप, भूकंप का मतलब हो गया कि भू जमीन, कंप का मतलब कंपना। जब पृथ्वी किसी ए, प्राकृतिक गतिविधियों के कारण जब कम कंपन करने लगती, हिलने लगती, तो उस प्रक्रिया को हम लोग भूकंप बोलते हैं, ठीक है। तो इसकी बहुत सारी अलग-अलग परिभाषाएं अलग-अलग विद्वानों ने प्रस्तुत की हैं, लेकिन मेरे अनुसार ये सिंपल सी भाषा है कि भूकंप, भूकंप मतलब हो गया पृथ्वी, भू का मतलब पृथ्वी, ठीक है, और कंप का मतलब कंपना। जब किसी भी प्राकृतिक गतिविधियों के कारण जब पृथ्वी कंपन करने लगती, हिलने लगती तो उस प्रक्रिया को भूकंप कहें। बस सिंपल प्रक्रिया। बाकी आप गूगल पर सर्च करेंगे तो बहुत सारी परिभाषाएं आपको भूकंप के मिलेंगी और बहुत ही महत्वपूर्ण और रामबाण क्वेश्चन है, पक्का फंसेगा हंड्रेड परसेंट। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि अम्लीय वर्षा तथा इसके प्रभाव लिखिए। अम्लीय वर्षा बहुत कम आता है क्वेश्चन, इस तरीके का मान सकते हैं फिफ्टी फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता, ठीक है। तो आप पढ़ भी सकते हैं, इसका आंसर इग्नोर भी कर सकते हैं। अब अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि जलवायु परिवर्तन के प्रभावों को समझाइए। तो जलवायु परिवर्तन, ये भी क्वेश्चन आप सभी के लिए महत्वपूर्ण है, इसको हम रखेंगे अस्सी से नब्बे परसेंट की कैटेगरी में, ठीक है। परीक्षाएँ कुछ बार नहीं आया, लगभग लगभग हर बार पूछा गया। अगला क्वेश्चन है कि ओजोन छिद्र होने के या फिर ओजोन छिद्र होने का क्या कारण है, ये भी क्वेश्चन बहुत कम आता है, तो आपकी इच्छा तैयार करें, दुर्वा इग्नोर करें। अगला क्वेश्चन की हरित ग्रह प्रभाव को समझाइए। ये क्वेश्चन आप सभी के लिए अस्सी परसेंट महत्वपूर्ण है, ज़्यादातर परीक्षाओं में पूछा ही पूछा गया हरित ग्रह, ठीक है, हरित क्रांत, हरित ग्रह, ये सब कॉमन क्वेश्चन होते हैं जो कि पूछे जाते हैं, कभी कदार चाहना है और पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये अति लघुत्तरीय के दस क्वेश्चन में से जो जो सबसे ज़्यादा आने के चांस है, जिनके आने के चांस ज़्यादा बार बने हैं, उनकी मैंने जानकारी आपको दी। अब आ जाएंगे हम खंड बा की ओर, जहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन। इसमें भी इंस्ट्रक्शंस दी गई, इनको पढ़ लेना, फिर उसी हिसाब से आपको आंसर करना है, ठीक है। तो पहला प्रश्न है कि रासायनिक आपदा पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। रासायनिक आपदा, ये क्वेश्चन बहुत कम आता है, तो मेरे अनुसार इसको इग्नोर कर दीजिए। और अगला जो क्वेश्चन इसको नोट करिए। आपदा, आपदा के प्रकार बताइए। तो आप लोगों को मालूम होगा कि आपदा दो प्रकार की होती हैं, एक और आपदाएं आप सभी को मालूम होगा, नहीं मालूम तो सुन लीजिए, आपदाएं दो प्रकार की होती है। आपदा, आपदा, आपदा तो दो प्रकार की होती हैं। पहली जो आपदा होती है वो होती है प्राकृतिक आपदा, और दूसरी जो होती है वो मानवकृत आपदा होती है। तो कुछ चीज़ें जो होती हैं आपदाएं जो प्राकृतिक होती हैं, जो बिना बताए असीमित समय पर बिना आगाह किए आ जाती हैं, और जो मानवकृत आपदाएं होती हैं ये मनुष्य के द्वारा उनकी गलतियों की वजह से या फिर आ, उनके किसी न किसी कारण की वजह से आपदाएं आती हैं, ठीक है, या फिर हो जाती हैं। तो सुन लीजिए प्राकृतिक आपदा में कौन-कौन आता है। तो प्राकृतिक आपदा में बाढ़ आ जाएगा, ठीक है, उसके बाद भूस्खलन आ जाएगा, भूकंप आ जाएगा, ठीक है, बाढ़ हो गया, भूकंप हो गया, ठीक है, भूस्खलन हो गया, उसके बाद आप लिख सकते हैं तूफान हो गया, ठीक है, तो ये और सुनामी हो गई, ये सब क्या है, ज्वालामुखी हो गई, ये सब प्राकृतिक आपदाएं हैं, ठीक है। और वहीं पर मानवकृत आपदाएं की बात करें तो मानवकृत में जैसे कि महामारी आ गई, ठीक है, महामारी हो गई। नंबर दो पे आप लोग लिख सकते हैं कि दुर्घटनाएं हो जाती हैं, ठीक है, और जो हमारा एनवायरनमेंट हो जाता है प्रदूषित हो जाता तो प्रदूषण हो गया, ठीक है, औद्योगिक दुर्घटनाएँ हो गई, ठीक है। तो ये सब क्या है, ये सब मानवकृत आपदाएँ हैं। तो इस प्रकार आप लिख सकते हैं दोनों के बारे में परिचय, जो कि एक रामबाण हमेशा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए हंड्रेड परसेंट। अगला भी जैव विविधता, ये भी क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, ये भी नोट कर लीजिए। और अगला क्वेश्चन है कि टिहरी बांध परियोजना की कमियां बताइए, ये भी क्वेश्चन आप सभी के लिए अस्सी परसेंट इंपॉर्टेंट है, ज़्यादातर परीक्षाओं में आया है, एक आध दो बार नहीं आया और लगभग आया है। अगला क्वेश्चन है कि वातावरण अवक्रमण में मानव की भूमिका, बहुत कम आता तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं मेरे अनुसार। अगला है कि जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल आईपीसीसी का वर्णन कीजिए, ये भी बहुत कम आता है, तो आप इसका उत्तर फिफ्टी फिफ्टी मान के चलते तैयार भी कर सकते हैं और इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर समाप्त हो जाते हैं लघु उत्तरीय टाइप के क्वेश्चन। अब आ जाएंगे हम खंडसा की ओर, जहाँ पर आपको दीर्घ उत्तरीय यानी कि विस्तृत उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो चलिए जानते हैं इन प्रश्नों के बारे में। इसमें भी इंस्ट्रक्शंस दी गई कि भैया कितने क्वेश्चन करना, उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना, पढ़ लीजिएगा। और पहला प्रश्न है कि भारत में विभिन्न प्रकार के पर्यावरणीय प्रदूषण की वर्तमान दशा की विवेचना कीजिए, यानी कि भारत में जो हमारा एनवायरनमेंट यानी जो पर्यावरण है वो प्रदूषित हो रहा है, वो किस वजह से हो रहा है, उसके बहुत सारे कारण हैं इस समय में, ठीक है। तो उनके बारे में लिखना, जो कि एक रामबाण क्वेश्चन है। और हमारा जो पर्यावरण है इस समय हर चीज़ से प्रदूषित हो रहा है, ठीक है। आप देखिए कि पेड़ की कटाई हो रही है, ठीक है, और वाहन की संख्या इतनी अधिक हो गई है, ठीक है। और आप देखते होंगे कि हर चीज़ में मिलावट हो रही है, ठीक है। और साथ-साथ में आपने देखा होगा कि खेती जो होती है उसमें हर चीज़ में दवाओं का बेहतर मतलब बहुत अधिक प्रयोग होता रहा है। तो कुल मिला के जितनी भी वर्तमान समय की एक्टिविटी हैं, इस चीज़ से हमारा एनवायरनमेंट इम्पैक्ट डाल रहा है, उससे प्रभावित मतलब बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ रहा है वर्तमान समय में पर्यावरण पे, ठीक है। तो बहुत रामबाण क्वेश्चन है, तैयार जरूर कर लीजिएगा, आएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि नर्मदा घाटी परियोजना पर विस्तार से लिखिए, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, हमेशा रिपीट होता है, तो नोट कर लीजिए, हंड्रेड परसेंट वाला है। फिर आपको लिखना पड़ेगा, कुछ टॉपिक्स दिए जाएंगे जिन पर टिप्पणी, जैसे कि बाढ़ के बारे में लिखना कि बाढ़, सूखा, ठीक है, ये दोनों रामबाण क्वेश्चन है, दोनों दोनों अपोजिट हैं एक दूसरे के, ठीक है। पानी बाढ़ और सूखा जब पानी नहीं होता, तो रामबाण क्वेश्चन के बारे में आप अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, प्रश्न फंस जाएगा, ठीक है। तूफान, सुनामी, बाढ़, सूखा, भूकंप, भूस्खलन, ये सब कॉमन क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, हमेशा पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है कि आपदा प्रबंधन के बारे में बताएं और भारत में प्रमुख आपदा प्रवण क्षेत्र कौन से हैं, ठीक है। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसको हम सत्तर प्रतिशत रखेंगे, ठीक है, क्योंकि कुछ बार नहीं भी आया है, ठीक है, तो इसलिए इसको हम सत्तर परसेंट मान के चलते सत्तर परसेंट उम्मीदें आ सकता है। तो ये रहा पूरा का पूरा मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर, जो कि बी 3rd सेमेस्टर यानी कि तृतीय सेमेस्टर Geography का पूरा का पूरा मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर। इस मॉडल पेपर से जो जो प्रश्न आपकी परीक्षा में आ सकते थे उसकी जानकारी मैंने आपको दे दी। और इन सभी का आंसर आपको सिंपल सी बात है, अभी के लिए आपको इंटरनेट का सहारा लेना पड़ेगा। इंटरनेट पे जिस भी प्रश्न का उत्तर डालेंगे, जो जो मैंने आपको बताया है उनका उत्तर ज़रूर तैयार कर लीजिए। जैसे क्वेश्चन डालेंगे, ठीक है, जैसे वायु प्रदूषण से आप क्या समझते हैं, जैसे गूगल पे डालेंगे आपको आंसर आ जाएगा और उसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और बाकी हमारी आपके अपने चैनल success2u पे डेली क्वेश्चन आंसर वाली क्लासेज भी चलेंगी, चलती भी हैं, ठीक है, तो उससे ज्वाइन हो जाइए और टेलीग्राम व्हाट्सएप से भी ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर भी आपको मटेरियल मिलता रहेगा। और वेबसाइट भी बना दी, वहाँ पर भी आपको क्वेश्चन आंसर मिलते रहेंगे, ठीक है। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा सभी का। और आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।